काफी बार इस तरह की चीज़े सामने आती है जहां पे सरकारी दफ्तरों में ये बात कही जाती है कि रिश्वत चलती है लेकिन कहीं बार ये चीज़ साबित होती है और कहीं बार ये चीज़ साबित नहीं होती मैं आपको बताना चाहूँगा आज Vigilance Department द्वारा PWD Office जो की मेरे पीछे आप देखने हैं PWD Office जो की बाहू प्लाजा में स्थित है यहाँ पर आज एक Vigilance Department द्वारा RAID की गई जिसके अंदर ये पाया गया है जो एक important सूचना थी Vigilance विभाग के पास की Superintendent Engineer के एक PA है जो की रिश्वत मांगते हुए पकड़े गए हैं इनका नाम जगदीब सिंग बताया जा रहा है जिनसे अब इनिवेस्टिकेशन चल रही है और मैं आपको ये भी बताना चाहूँगा की contractor license जो की D-grade license होता है उसके लिए जो है बीस हजार रुपे मांगे गए थे जिसके बाद 13 हजार पे में बात हुई थी जो की रिश्वत का एक मामला है जिसके बाद आज लगबग एक दो वजे से यहां पर विजलेंस विभा की एक बड़ी रेड पड़ी है जिसके बाद ये मामला सामने आया जिसके अंदर ये काफी बार सुनने को भी मिलता है कि इसी तरहां से रिश्वत का काफी बोल बाला है सरकारी दफ्तरों में मैं आपको ये भी बताना चाहूंगा खुद गवर्नर साहब ने भी ये कहा कि जमू कश्मीर के अंदर चाहे वो रेक्रूट्मेंट पॉलसी हो चाहे वो अगर हम बात की जाए किसी तरहां की भी सरकारी दफ्तरों में कोई नोकरी की बात हो तो वहां पर भी काफी जैदा सिफ पारिश या फिर रिश्वत भी जमू में चल रही है वहीं अब ये मामला एक और सामने आया है जो बड़ी पोल खोल रहा है जमू में PWD विभाग की जहां पर ये मामला तो एक सामने आया है लेकिन उसके सासाती शायद कहीं ऐसे मामले होंगे जो सामने नहीं आती होंगे ल जिन से ये सारी पूश्टाश हुई है जो इन्वाल्व है इस बड़े रिश्वत के मामले में जिनका नाम जगदीब सिंग बताया जा रहा है जो कि इनके पिये हैं और 13,000 रुपे की जो है पैसा मांगा गया था जिसके बाद ये खूफिया सूचना जो है विजलेंस जो है यहां पर रेड किया जाता है और उसके बाद से ही दस्तावेज भी कुछ बरामत किये गए है और उसके साथ-साथ जो पिये है उनको भी फर्दर इन्वेस्टिगेशन के लिए अपने साथ लेके जाया गया है यह जो पी डब्लूड ऑफिस है जहां से ही आप इस कün्प्लेंट आयी थी उन्होंने ये बताया है कि कोन्ट्रेक्टर लाइसेंस जो की डी ग्रेड का लाइसेंस होता है उसके लिए जो है यह पैसे मांगे गए जिसके लिए लग बग 20,000 रुपे की मांग की गई थी जिसमें बाद में 13,000 रुपे में बात हुई थी और जो ब रिश्वत की भी काफी सारी इस तरह की वारदाते सामने आती हैं जो कि कहीं बार तो सामने आ पाती हैं और कहीं बार सामने नहीं आ पाती हैं लेकिन रिश्वत देना या लेना दोनों जो हैं जुर्म हैं आप लोग जानते ही हैं इसलिए हर बार ये बात की जाती है कि जहां प और इस तरह के सिस्टम को सुधारने में सरकार का योगदान करना है क्योंकि अगर आप लोग आज अपना काम निकालने के लिए चाहे रिश्वत दे देते हैं लेकिन उससे नुकसान ये होता है कि पूरा सिस्टम पूरा तंतर जो है बिगड जाता है वो तंतर जब बिगड जाता है तो उसके बाद वो लोग जो है रिश्वत लिए बिना काम ही नहीं करते बिना रिश्वत के किसी का काम नहीं होगा जो एक पूरा तंतर बिगाडने के पीछे आम आदमियों का बड़ा हाथ है इसलिए रिश्वत देना और रिश्वत लेना दोनों ही कानूनी जुरम है जिसके अंदर vigilance विभा की हम तारीफ करेंगे जिनोंने मोके पर आके जो है इस मामले को दर्ज किया है और further investigation जो है अभी चल रही है PWD जो ये main office है बाहू प्लाजा गांधी नगर का वहां की ये खबर है जहां पर एक आदमी रिश्वत लेते जो है उसको पकड़ा गया है जिसके अंदर अभी further जितनी information है वो हमने आपको बताई कि 20,000 रुपे की मांग की गई थी जिसके बाद 13,000 रुपे में बात final हुई ले सामने आई है ये बड़ी चीज सामने इसलिए मैं बोल रहा हूँ क्योंकि ये तो एक मामला सामने आया शायद इससे पहले कितने और मामले यहां पर इसी तरह से जो contractors के license है वो renew होते होंगे ये बड़ी चीज है अब vigilance विभाग को ये भी देखना चाहिए कि इससे पहले भ बड़ी सारे कडिये जूड़ी हुई है जो हम आपको थोड़ी देर में और बताएंगे थोड़े वक्त में जरूर बताएं क्योंकि इस मामले के साथ और भी बड़ी सारी कडियें जूर सकती है जो हम आपको exclusive jackie media बताएंगे लेकिन फिलहाल अभी तक का यही update है जो हम पने